नमस्कार साथियों, तो आज है ट्वेंटी अक्टूबर 2024, कल ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर मंडे से एक नया ट्रेडिंग वीक शुरू होने जा रहा है। जैसे कि लास्ट ट्रेडिंग वीक पे हमने देखा बाजार काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर था, बट फ्राइडे के दिन क्या हुआ कि अर्ली ट्रेड में एकदम से गिरावट के बाद सीधा सीधा रिकवरी भी हमें देखने को मिला। सेम डे पे निफ्टी फिफ्टी क्लोजिंग दिया चौबीस हज़ार आठ सौ तिरसठ पॉइंट पे, लगभग zero point four six percent तेजी के साथ। तो बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट, कुछ इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स जो कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे बाजार को ट्रिगर कर सकता है। वैसे आपको क्या लगता है, लास्ट दो तीन ट्रेडिंग वीक पे जैसे बाजार में लगातार कमजोरी या तो कंसोलिडेशन देखने को मिला, क्या ऐसा ही मार्केट रहेगा या यहाँ से और नीचे जाएगा, मतलब करेक्शन होगा, या यहाँ से बाउंस बैक करके ऊपर पहुंचेगा पच्चीस हज़ार के? तो जो भी आपको लगता है प्लीज़ कमेंट करके बताइए। आइए अब एक एक करके जो इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स बाजार को ट्रिगर कर सकता है आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। देखिए, सबसे पहली बात ये भी है, लास्ट दो हफ्तों से अर्निंग आना शुरू हो चुका है और ख़ास तौर से शुक्रवार बाजार क्लोज होने के बाद एंड सैटरडे के दिन जो सारे बड़े बैंक्स एंड कंपनी की अर्निंग आउट हुआ उसका भी इंपैक्ट देखने को मिलेगा। जैसे कि आपके H D F C bank हो गया, कोटक महिंद्रा हो गया, आपके टेक महिंद्रा हो गया, ये सारे निफ्टी फिफ्टी का पार्ट है। ठीक वैसे ही दोस्तों आपको नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक पे, मतलब कल से जो शुरू होने जा रहा है, ऐसे बहुत सारे निफ्टी फिफ्टी की पार्ट जो सारे कंपनी है उसका भी रिजल्ट आउट होगा। जैसे कि आप देखिए टोटल चार सौ के आसपास रिजल्ट आउट करेगा कंपनी। जैसे कि देखिए मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ। खास करके जो इंपॉर्टेंट है आईसीआईसीआई बैंक, जो कि निफ्टी की टॉप थ्री में रहने वाली शेयर है वेटेज के अनुसार, हिंदुस्तान यूनिलीवर हो गया, आईटीसी लिमिटेड हो गया, ये तो सारे टॉप टेन की शेयर है। अल्ट्राटेक सीमेंट हो गया, Bajaj finance हो गया, बजाज फिनसर्व हो गया, बीपीसीएल हो गया, कोल इंडिया हो गया, जेएसडब्ल्यू स्टील हो गया, ये सारे जो निफ्टी फिफ्टी की शेयर है इसका रिजल्ट आउट होगा। अब कुछ ऐसे नॉन निफ्टी फिफ्टी वाला कंपनी का भी रिजल्ट आउट होगा, मतलब बड़े कंपनी है बट निफ्टी फिफ्टी का पार्ट नहीं है। जैसे कि एसीसी सीमेंट हो गया, Union Bank of India, Bank of Baroda से लेके बजाज हाउसिंग फाइनेंस जो कि रिसेंटली लिस्ट हुआ, Mahindra and Mahindra financial service हो गया, आपके इंडिगो एविएशन हो गया, आपके पेटीएम हो गया, जोमेटो हो गया, Indus tower, ICICI Prudential, SBI life, Coforge, JSW, TVS motor, Persistent, United Sprite, Colgate मतलब कोलपाल हो गया आपका, वरुण बेवरेज, ऐसे बहुत सारे। आप चाहे तो इस वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हो, इवन इससे भी बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा लिस्ट है। तो दोस्तों आप सभी को एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल के साथ जुड़े रहिए और ये सारे कंपनी की अर्निंग जैसे आउट हो जाएगा, जैसे कि अक्सर मैं आपको शेयर करता हूँ शाम के तीसरे वीडियो में शेयर कर दूंगा, तो डोंट वरी, देखते जाइए इस चैनल को। ओके, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि खास करके निफ्टी फिफ्टी की आ, अंदर शामिल जो सारे कंपनी है उसकी रिजल्ट तो सीधा सीधा इंपैक्ट डालेगा निफ्टी फिफ्टी के अंदर। अब उसको छोड़ के ना बहुत सारे ग्लोबल इकोनॉमिकल डेटा भी आउट होगा। जैसे कि देखिए global investors will focus on weekly job data. अच्छा, वीकली जॉब डेटा आउट होगा किसका हम देखते हैं। Weekly job data new Home sales durable good orders data from United State, US का। अब ये बात भी सही है, आगे यूएस में चुनाव है, मतलब ज़्यादा टाइम नहीं है, अभी चल रहा है आपका 20 तारीख, फर्स्ट वीक, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा दो हफ्ता बाकी है, ज़्यादा से ज़्यादा। तो आप समझ सकते हो ना, यूएस मार्केट भी बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल हो सकता है आगे, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। तो इंपैक्ट आपको सीधा सीधा आईटी मार्केट में देखने को मिलेगा। अच्छा, उसके साथ देखिए manufacturing and service PMI flash data out होगा, ठीक है, ये अक्टूबर का यूएस का। तो यूएस में कुछ भी होता है आपको तो अच्छे से मालूम होगा कि पूरे दुनिया की इंडेक्स में देखने को मिलता है उसका impact. Additionally the general election of Japan, Japan देखिए यूएस में इलेक्शन है, उसके पहले जापान में भी इलेक्शन है, तो अब बताइए, है ना, तो सीधा सीधा प्रभावित करेगा share market को। अच्छा, नेक्स्ट देखिए भारत का भी बहुत सारे domestic, domestic economical data out होगा, जैसे कि on the domestic front market participant will keep an eye on the monetary policy meeting minutes. देखिए सेकेंड लास्ट ट्रेडिंग वीक पर ऑलरेडी हमने देख चुका, मतलब जो हुआ था आपके नाइन्थ अक्टूबर को MPC meeting, MPC meeting, but इस बार होगा एमपीसी की मीटिंग मिनट्स। इसमें क्या फ़र्क है, दोनों को मतलब मैच मत करना, मतलब सेम मत सोचना, डिफरेंट है। एमपीसी मीटिंग में बेसिकली कि आगे रेट कट होगा नहीं होगा उससे रिलेटेड अपडेट आता है। एमपीसी मीटिंग मिनट्स पे उसके ऊपर थोड़ा सा डिटेल में जानकारी दिया जाता है कि आगे क्या हो सकता है, क्या टारगेट है, ठीक है। तो ये मैं कहूँगा जो मीटिंग मिनट्स हैं, ये जो इन्फॉर्मेशन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि आउट होगा आपका ट्वेंटी थर्ड को आरबीआई की गवर्नर द्वारा। ट्वेंटी थर्ड मतलब कौन सा बार, आज तो हो गया आपका फिलहाल कल सोमवार इक्कीस, मतलब बुधवार को, ठीक है। तो इसको नज़र रखिए, जैसे ही डेटा आउट हो जाएगा मैं आपको शेयर कर दूंगा। एनीवे, उसके साथ देखिए कुछ और इंपॉर्टेंट डोमेस्टिक इकोनॉमिकल डेटा जैसे कि H S B C manufacturing service P M I data flash number out होगा चौबीस तारीख को बृहस्पतिवार। उसके साथ देखिए नॉर्मल जो मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई सितंबर का, जो कि इस बार हमने देखा ड्रॉप भी हुआ था काफ़ी हद तक, ठीक है। और जो सर्विस पीएमआई स्टूड फिफ्टी सेवन पॉइंट, ठीक है, ये भी काफ़ी हद तक ड्रॉप हुआ था, ये सारे डेटा आउट होगा। फॉरेक्स रिजर्व इस बार हमने देखा ऑलमोस्ट दस बिलियन डॉलर के आसपास ड्रॉप हो गया था, जो कि शुक्रवार का आउट होगा। और सबसे बड़ा मैं कहूँगा चैलेंजिंग चीज़ है आज की डेट पे ना, भारत में लगातार एफ आई एस का सेल हो रहा है। और ये सेल दोस्तों कोई छोटा मोटा नहीं, वो सेल तो इसके पहले भी हुआ था, बट ये जो सेल हुआ है ना, नेट वैल्यू की मैं बात करूँ, अभी देखो अक्टूबर पूरा खत्म भी नहीं हुआ, सिर्फ तीन हफ्ता ही ऑलमोस्ट हुआ है, तीन हफ्ता पूरा भी नहीं हुआ। आप समझ सकते हो ना, अस्सी हज़ार crore net value share sale करके निकल गया। भले ही डी I S ने इसको काउंटर करते हुए चौहत्तर हज़ार एक सौ छिहत्तर करोड़ की शेयर परचेज के, बट वो तो डी I S है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, बेसिकली घरेलू है, मतलब बस हैंड चेंज कर रहा है। बट एफ I S का जब बाइंग होगा प्रॉपर ढंग से, तब तक दोस्तों मार्केट थोड़ा सा वॉलेटाइल, थोड़ा सा करेक्शन, ये सारी चीज़ आपको आगे दिखाई दे सकता है, ठीक है। तो एफ I S का इस टाइप की सेलिंग ना मुझे अच्छे से याद है, मैं कोरोना काल पे देखा था, मतलब लॉकडाउन जब लगा था, ठीक है। इवन मुझे अच्छे से याद है ये भी कि जब रशिया और यूक्रेन के भीतर जंग शुरू हुआ था ना, तब भी इतना सेल नहीं हुआ था, अस्सी हज़ार करोड़, मतलब ऑलमोस्ट एक लाख करोड़ छुई छुई बस। अच्छा, उसके साथ साथ ये बात भी सही है कि ऑयल प्राइस बीच में जो बढ़ गया था सडनली, वो थोड़ा सा रिड्यूस भी हुआ। लास्ट ट्रेडिंग वीक वो ऑलमोस्ट हमने देखा था 81 डॉलर पर बैरल पे पहुंच गया था, जो कि रिसेंटली हमने देखा ऑलमोस्ट 73 74 डॉलर पर बैरल के आसपास चल रहा है, ठीक है। अच्छा, बहुत सारे आईपीओ बाजार में लिस्ट होगा, बहुत सारे आईपीओ बाजार में ओपन होगा, उनमें से कुछ बड़े आईपीओ जैसे कि वरे एनर्जी का आईपीओ बाजार में ओपन होगा, उसके साथ साथ जो हुंडा इंडिया मोटर्स उनका आईपीओ बाजार में लिस्ट होगा, जो कि अभी तक का बताया जा रहा है कि सबसे बड़ा लार्जेस्ट आईपीओ, ठीक है। तो इसको थोड़ा नजर रखिए। एनीवे, ये दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स था, पॉइंट पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि एक तो हमने देखा ऑयल प्राइस थोड़ा सा ड्रॉप हुआ है, एफएस द्वारा लगातार सेलिंग ऑलमोस्ट अस्सी हज़ार करोड़ के आसपास सेल करके निकल गया। भारत की बहुत सारी इकोनॉमिकल डेटा होगा, जैसे कि आपके फॉरेक्स रिजर्व हो गया, manufacturing PMI service data, MPC meeting minutes का आउटकम, ठीक है। अच्छा, उसके साथ साथ बहुत सारे ग्लोबल इकोनॉमिकल डेटा आउट होगा, इसके ऊपर भी नजर रखिए। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली बहुत सारे company, Nifty fifty company, non Nifty fifty company की अर्निंग आउट होगा, ठीक है। ओके, अब बात करेंगे दोस्तों आपके ग्लोबल मार्केट, खास करके यूएस मार्केट लास्ट डे किस लेवल पे क्लोजिंग दिया। जैसे कि आप देख सकते हो डॉ जोन्स की बात करें ऑलमोस्ट फ्लैट क्लोजिंग हुआ था, बट हाँ ये बात भी सही है कि देखिए डॉ जोन्स अपना ऑल टाइम हाई को लास्ट डे टच किया था, उसी लेवल के आसपास क्लोजिंग भी दिया था। ध्यान से देखिए फिफ्टी टू हाई कहाँ पे टच किया, forty three thousand three hundred twenty five पे। लास्ट डे इंटरडे हाई देखिए वहीं पे है। तो मतलब जहाँ पे एक तरफ इंडियन मार्केट अपना ऑल टाइम हाई से इतना नीचे है, यूएस मार्केट की जो टॉप इंडेक्स है डॉ जोन्स की बात करें, नैस्डैक की बात करें, ये भी आप देखिए ये अपना ऑल टाइम हाई के काफ़ी नज़दीक है, ठीक है, ऑलमोस्ट मतलब उसी लेवल पे ही चल रहा है, आप एक तरफा बोल सकते हो। अच्छा, उसके साथ साथ देखिए ब्रेंट क्रूड के अंदर भी थोड़ा सा ड्रॉप हुआ, जो कि अच्छी बात है। लास्ट वीक पे देखो ऑलमोस्ट छः सात परसेंट ड्रॉप हो गया, जो कि अच्छी बात है। अच्छा, अब बात करेंगे दोस्तों और कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है Israel and T A thirty five से रिलेटेड, रिसेशन से रिलेटेड। पर उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। एक और छोटा सा रिक्वेस्ट दोस्तों आप सभी से करूंगा, आज रात की जो साढ़े दस की वीडियो आएगा ना, जिसमें हम नेक्स्ट डे मार्केट प्रेडिक्शन, मतलब कल बाजार किस तरह ओपन हो सकता है, किस तरह मूव कर सकता है, रेजिस्टेंस, सपोर्ट, डिटेल में जानकारी दे देंगे, इवन पूरे दिन की लेटेस्ट अपडेट को share market से रिलेटेड, तो देखना मत भूलिएगा, ठीक है। ऑलमोस्ट वही दस चालीस के भीतर ही मैं अपलोड करने की कोशिश करूंगा रात की साढ़े दस की वीडियो। एनीवे, अब देखिए जो सुनने को आ रहा है, कल रात की साढ़े दस की वीडियो ऑलरेडी मैं आपको साथ शेयर किया था, मतलब सैटरडे रात की साढ़े दस की वीडियो में कि इसराइल की पी पीएम जो नेतन्याहू, उनके जो रेसिडेंशियल मतलब जगह है वहाँ पे दोस्तों ड्रोन हमला किया गया है लेबनान की तरफ से, ठीक है। उसके बाद तो फिर से देखिए मामला गर्मा गर्म हो चुका है। अब देखिए टी ए थर्टी फाइव जो है इसराइल की टॉप इंडेक्स, आज मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंटली मैं कहूँगा अपना ऑल टाइम हाई को टच भी किया, वहीं पे क्लोजिंग मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए फिफ्टी वीक्स हाई कहाँ पे दिख रहा है, दो हज़ार एक सौ अस्सी पॉइंट पे। अभी देखिए कहाँ पे हाई टच किया आज की डेट में दो हज़ार एक सौ अस्सी पॉइंट पे। तो आप समझ सकते हो ना, मतलब जहाँ पे इतना बड़ा जंग छेड़ चुका है। अभी देखिए वहाँ पे कितना बजा है, दो बज के चौबीस मिनट, ठीक है, दो परसेंट ऊपर। अभी क्लोज भी नहीं हुआ, अभी मतलब आगे क्लोज होगा। तो मतलब वहाँ पे जो इंडेक्स है उसमें दो परसेंट की तेज़ी, ऑल टाइम हाई पे चल रहा है। भाई इंडिया में तो कुछ भी नहीं हो रहा है ऐसा, इंडियन मार्केट बेचारा गिर रहा है। ये नहीं मैं तो यहाँ पे देखिए मुद्दे की बात है कि एफ का जब तक ना इनफ्लो आए भारतीय मार्केट में तब तक थोड़ा सा दिक्कत है। एफ के इनफ्लो आना शुरू हो जाएगा, ऑटोमेटिकली सब कुछ नॉर्मलाइज्ड हो जाएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट अपडेट जो जैसे कि आप, आप देख सकते हो न्यूज़ की headline, recent job uptick is temporary, the US may be caught off guard by a recession very soon. तो रिसेंटली हमने देखा था कि यूएस की बहुत सारी इकोनॉमिकल डेटा भले ही ठीक ठाक हुआ, एक अमेरिकन एनालिस्ट के अकॉर्डिंग यूएस में अभी भी रिसेशन आने का काफ़ी ज़्यादा चांस है, जबकि ऑलरेडी हमने देखा एफ एम सी मीटिंग में फेडरल रिजर्व ने 50 बी पी एस के आसपास रेट कट कर दिया। अब दिक्कत वाली बात यह है कि यूएस के ऊपर पूरा दुनिया डिपेंड है, मतलब बेसिकली डॉलर से रिलेटेड। यहाँ पे देखिए यूएस की जो दबदबा है या यूएस की जो दादागिरी चलते हैं वो एक ही मामले में चलते हैं, वो डॉलर के मामले में, और कहीं पे भी नहीं चलता, ठीक है। बिकॉज आज पूरे दुनिया में एट्टी परसेंट ट्रांजेक्शन डॉलर से ही होता है। यही मेन मैं कहूँगा जो ब्रह्मास्त्र है यूएस का यही है। तो देखना होगा कि इसका ऑल्टरनेट बहुत जल्दी आई थिंक आएगा, बिकॉज सामने एक ब्रिक्स मीटिंग भी है। अच्छा, नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट अपडेट जो कि ऑलरेडी मैं कल सेम टाइम की वीडियो में शेयर कर दिया था, एनएससी का ऑफिशियल अपडेट आया जो कि पांच इंपॉर्टेंट इंडेक्स की जो लॉट साइज़ है उस वो इंक्रीज़ होगा। फटाफट देख लीजिए जिनको नहीं मालूम। जैसे कि निफ्टी फिफ्टी जो टॉप इंडेक्स है उसका जो लॉट साइज़ एफएनओ सेगमेंट की मैं बात कर रहा हूँ पचहत्तर से बढ़ के पचहत्तर हो जाएगा, तीन गुना ज़्यादा। उसके बाद देखिए बैंक निफ्टी का जो कि पहले पंद्रह था अभी तीस हो जाएगा बहुत जल्दी। कब से होगा मैं आपको दिखाता हूँ, नवंबर से, बीस नवंबर को। आज उसके बाद fine Nifty sorry fin Nifty पच्चीस से पैंसठ हो जाएगा। निफ्टी मिड कैप की बात करें पचास था एक सौ बीस हो जाएगा। उसके बाद देखिए निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी दस था वो पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए आपका लागू हो जाएगा ट्वेंटियथ नवंबर से, एकदम लागू हो जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, किधर लिखा है, किधर लिखा है, हाँ ये देखिए बीस नवंबर से लागू हो जाएगा, ठीक है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है कल के लिए। बाकी दोस्तों और कोई जानकारी पाने और कोई डाउट्स है प्लीज़ कमेंट करके बताइए। बट मुझे लगता है देखिए यहाँ पे कुछ क्रूशियल लेवल्स भी है, ऐसा नहीं कि ऊपर जा नहीं सकता या नीचे बहुत ज़्यादा फॉल कर जाए, बट हाँ कुछ क्रूशियल लेवल्स है निफ्टी फिफ्टी के लिए। अगर उसको सक्सेसफुली ब्रेक कर लिया ना निफ्टी फिफ्टी में कल भी एक अच्छा मूवमेंट हो सकता है, तेज़ी हो सकता है। अदरवाइज ऐसे ही मोस्ट प्रॉब्ली कंसोलिडेशन करने का एक बहुत बड़ा चांस है। जो भी है इसका अपडेट मैं आपको आज रात में दे दूंगा साढ़े दस की वीडियो में, देखना मत भूलिएगा। इवन उसके पहले भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक और वीडियो आएगा। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।